सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं Axis bank limited के बारे में। जानेंगे हम कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, कंपनी का क्वार्टर वन का रिजल्ट किस प्रकार का आया है, और ये सारी चीज़ें जानने के बाद मैं आपको बताऊंगा कि खुद मोतीलाल ओसवाल जैसे बड़े फर्म ने कंपनी के लिए किस प्रकार का टारगेट अनाउंस किया है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको जानने को मिलेंगी इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्टेड हैं या फिर इन्वेस्ट करने के बारे में अगर आप सोच रहे हैं तो ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो बिना टाइम वेस्ट करें चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बट उससे पहले ऐसी वीडियोस रेगुलर बेसिस पर प्रोवाइड होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करेगा ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। So let's move to the point. Then I hope आप सब लोगों को पता होगा कि ये काफ़ी ग्रोइंग बैंक है जो कि काफ़ी रैपिडली अपनी ग्रोथ को बढ़ा रहा है। बात करते हैं अगर हम कंपनी के की इंपॉर्टेंट रेशियोज़ के बारे में तो ऑलमोस्ट दो लाख सैंतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। पी रेशो 14 का है कंपनी का, आर ओ सी आपको 5 का देखने को मिल रहा है एंड आर ओ ई आपको 12 का देखने को मिल रहा है। बात करते हैं कंपनी के ओ पी एम की तो वो लगभग 56% है as compare to the industry level, काफ़ी अच्छा माना जाता है। इसके अलावा बात करें होल्डिंग्स की तो वो लगभग 9.70% है। यहाँ पे डेप्ट एंड कैश फ्लो इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता। बात करें अगर हम कंपनी के एन पी ए रेशो की तो कंपनी का ग्रॉस एन पी ए रेशो यहाँ पे आपको 3.44% देखने को मिल रहा है एंड नेट एनपीए रेशो देखने को मिल रहा है 0.74%, जो कि as compare to the industry level काफ़ी ज़्यादा अच्छा देखने को मिल रहा है। बात करें अगर हम कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में, बात करें अगर हम कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में तो ये जून क्वार्टर का रिजल्ट है, ये मार्च क्वार्टर का रिजल्ट है, यानी पिछले साल के जून क्वार्टर का रिजल्ट आपको देखने को मिल रहा है। कंपनी का रेवेन्यू लगभग 19,000 करोड़ का है। पिछले सभी क्वार्टर के मुकाबले कंपनी ने अपने रेवेन्यू को ग्रोथ दिखाया है। बात करें कंपनी के टोटल एक्सपेंसेस की तो वह लगभग 7 करोड़ का है। नेट प्रॉफिट आपको जो देखने को मिल रहा है वह लगभग चार हज़ार तीन सौ इक्यासी crore. As compare to the previous quarter net quarter के कंपैरिजन में आपको कमी देखने को मिल रही है। बट अगर हम कंपैरिजन करें लास्ट ईयर के क्वार्टर वन से तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। ऑलमोस्ट आपके नेट इनकम डबल होते हुए देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। साथ ही साथ कंपनी का ई पी एस यानी अर्निंग पर शेयर भी बढ़ रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। इट मीन्स कि लॉन्ग टर्म में कंपनी काफ़ी अच्छे रिटर्न्स आपको प्रोवाइड कर सकती है अगर आप इसी तरीके से कंपनी में बने रहे। बात करें कंपनी के फाइनेंसिंग मार्जिन की तो वो भी बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल मैं यही कहना चाहूँगा ये कंपनी काफ़ी ग्रो कर रही है अपने आप को एंड लॉन्ग टर्म में ये स्टॉक आपको एक अच्छा रिटर्न्स दे सकता है। देन अगर हम बात करें एट दी एंड किस प्रकार के टारगेट हम कंपनी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो लास्ट वन वीक में आप देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट चार परसेंट का कंपनी ने रिटर्न दिया है। एंड लास्ट वन मंथ की बात करें तो पंद्रह परसेंट, बट अगर हम लास्ट वन ईयर की बात करें तो यहाँ पे कुछ खास रिटर्न देखने को नहीं मिल रहे। लेकिन अगर हम बात करें कंपनी से आने वाले टाइम पे हम किस प्रकार के टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं तो खुद मोतीलाल ओसवाल ने इसे बाय का कॉल दिया है। आप इसे बाय कर सकते हैं समवेयर अराउंड 750 टू 760 के बीच में। टारगेट जो दिया गया है मोतीलाल ओसवाल द्वारा वो है लगभग 875 का, ऑलमोस्ट 15% का यहाँ पे आपको रिटर्न देखने को मिल रहा है। एंड टाइम ड्यूरेशन जो दिया गया है वो है लगभग एक साल का। मैं आशा करूँगा आपको ये वीडियो और वीडियो की इन्फॉर्मेशन दोनों ही पसंद आई होगी। वीडियो से जुड़ा कोई भी फीडबैक है तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। जल्दी मिलते हैं दोस्तों ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी टॉप फाइव पीएसयू स्टॉक्स वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, जिसे खुद श्री राकेश झुनझुनवाला जी ने जाने से पहले हमें रिकमेंड करे। तो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।